शीत युद्ध और सोवियत संग का विगटन 1945-1992 1945 में सोवियत संग संयुक्त राज अमेरिका ब्रिटेन आदी ने मिलकर जर्मनी और जापान को हराया था लेकिन यह एकता कायम नहीं रह पाई और सोवियत संग और अमेरिका एक दूसरे के प्रतिदंदी और विरोधी के रूप में उभरे सोवियत संग साम्यवाद और समाजवाद के पक्ष में था और विश्व में समाजवाद को फैलाने में विश्वास रखता था किसी देश के संसाधन कारखाने बैंक खदान आदी सरकार के नियंतरण में हो और उनका उप्योग समाज के सभी तबकों के हित में हो और सरकार समाज में असमानता को कम करने का प्रयास करे ये सामेवादी नीतियां थी इसके विपरित अमेरिका निजी उद्धमिता को बढ़ावा देना चाहता था जिसमें संसाधन निजी हाथों में हो और बाजार बेरोक टोक चले निती के इस्तर पर अमेरिका लोकतंत्र पहुदलिय चुनाओ आधी को बढ़ावा देना चाहता था ये तो थे दोनों के बीच सैधान्तिक अंतर व्यभारिक इस्तर पर दोने देश अपने प्रभावशेत्र का विस्तार करना चाहते थे ताकि युद्व और व्यपार में मदद मिले एक और सोवियत संग समाजवाद का प्रतीक बना तो दूसरी और अमेरिका पूंजिवाद और लोकतंतर का प्रतीक बना लेकिन व्यभार में उनकी वास्तुइक नीतियां अकसर दूसरे देशों वो उनके संसाधनों पर नियंतरन जमाने की थी 1945 में जो वारताय और संधिया हुई उनके तहट एक तरह से दोनों देशों ने विश्व में अपने प्रभावशेत्र की सीमा नेधारित कर ली थी सोवियत संग के प्रभावशेत्र में पूर्वी यूरोप था और बाद में चीन, कोरिया, आदी देश जुड़ गए बाकी विश्व पर अमेरिका और उसके सहयोगियों का प्रभावशेत्र बना रहा दोनों देशों ने इस सीमा को स्विकार तो किया मगर एक दूसरे पर शक करते रहें प्रारम्व में अमेरिका का अस्थान सामरिक रूप से उंचा था क्योंकि विश्व में केवल उसी के पास परमाणू हत्यार थे लेकिन 1950 के दशक में सोवेत संगे के पास भी ये हत्यार उपलब्द हो गए 1945 से 1970 तक विश्व अर्थ व्यवस्था लगातार विकास कर रही थी और दोनों देशों के बीच तनाव तो था मगर युद्ध की नौबत नहीं आई लेकिन 1970 के बाद विश्व अर्थिक व्यवस्था में मंदी चा गई और दोनों देशों के बीच तनाव अत्यधिक बढ़ गया दोनों देशों के पास पूरे विश्व को ध्वस्थ करने लायक परमाणू हत्यार थे और दोनों को यह पता था कि अगर परमाणू युद्ध होता है तो निश्यती दोनों देश एक दूसरे को नहीं बलकि पूरे विश्व को तबाह कर देंगे अब वे सीधे एक दूसरे से युद्ध न करके उपनिवेशी देशों के माध्यम से अप्रत्यक्ष युद्ध लड़ने लगे जब किसी बात पर दो पड़ोसी देशों के बीच तना होता तो दोनों महाशक्ती देश सेनी और अन्य सहायता देकर उन्हें युद्ध के लिए तयार करते उधारन के लिए 1950 में कोरिया और 1954 में वियतनाम का बटवारा हुआ उत्तर और दक्षिन कोरिया तथा वियतनाम के बीच लगातार युद्ध और संगर्ष के परिस्थिती बनी और सोवेट संग एक पक्ष की ओर तो अमेरिका दूसरे पक्ष की सहायता करता है इसी प्रकार भारत और पाकिस्तान का बटवारा हुआ और दोनों देशों के बीच तराओ के इस्थिती में सोवेट संग भारत को और अमेरिका पाकिस्तान को समर्थन देते रहा पश्चिमी एशिया में अरब देश और इस्दाइल के बीच इसी तरह संगर्ष के इस्थिती बनी दक्षिन अफ्रीका में अंगोला, नामीबिया और मुंजाबिक के स्वतंतरता संगर्ष भी इसी तरह सोवेट संग और अमेरिका के अपरोक्ष युद्ध के शिकार हुए सबसे अधिक खतरनाक तो दोनों देशों के बीच की शस्त्र प्रतिस परदा थी या जानते हुए कि परमाणु युद्ध में किसी की भी जीत नहीं हो सकती सोवेट संग और अमेरिका यही प्रयास करते रहे कि दूसरे देश को परास्त करने के लिए और घातक वह अधिक मात्रा में हथियार बने इन्हें उन्होंने विश्वभर के अपने सैन ठिकानों पर तैनात कर रखा था पूरी दुनिया के देश इस प्रकार परमाणू हथियारों के निशाने पर थे यही नहीं दोनों देश लगातार यह धमकी देते रहें कि वे किसी तनाव की इस्थिती में इन हथियारों का उप्योग कर सकते हैं एक और बड़ी समस्या थी कि अगर किसी तकनीकी गलती से न चाहते हुए भी परमाणू अस्त्र का उप्योग किया जाए तो भी दुनिया का विनाश हो सकता है इस तरह 1975 से 1989 तक पूरी दुनिया परमाणविक विनाश के कगार पर खड़ी रही इस्तिती की गंभीरता को देखते हुए पूरे विश्व में खासकर अमेरिका और योरोप में जहां सबसे अधिक परमाणू हत्यार तैनाद थे आम लोगों के विरोध प्रदर्शन और शांति अंदोलन होने लगे लाखों की तादात में महिला, पुरुष और बच्चों ने आंदोलनों में भाग लिया और अपने ही देश की सरकारों से मांग की कि वे बिना कोई शर्थ अपने परमाणू हत्यारों को नश्ट करें और किसी दूसरे देश को अपनी भूमी में उन्हें रखने की अनुमति ना दें सोवेट संग में लोकतांत्री का धिकार सेमित होने के कारण वहां बड़े पैमाने पर यह आंदोलन नहीं हो पाया मगर वहां के बुद्धी जीवियों ने इस आंदोलन का भरपूर समर्थन किया इन आंदोलनों के दबाव के चलते सोवेट संग और अमेरिका के निताओं में भी यह विचार आया कि परमाणू शस्त्रमुक्त विश्व बनाना है दोनों देशों के बीच परमाणू अस्त्रों को कम या खत्म करने के संबंध में लगातार वारताय चली जो कई विफलताओं के बाद अंत में 1998 में आइसलेंड की राजधानी रेकजेविक में और अमेरिका की राजधानी वाशिंग्टन में पूरी हुई निरस्ती करन की इस अत्यंत महत्रपूर्ण संधी पर अमेरिका और सोवेट संग के राश्टपती रोणाल्ड रीगन और मिखेल गोर्ब चोव ने हस्ताक्षर किये जिसके तैद दोनों देशों ने अपने परमाणू हत्यार कम करने और उनके प्रयोग की संभावना को नगर ने बनाने का निर्न लिया इन संधियों के साथ ही शीत युद्ध समाप्त हुआ लेकिन शीट युद्ध ने गहरे घाव और प्रभाव विश्व पर छोड़े पहला तो इसके चलते सोवेट संग और अमेरिका साहित विश्व के अधिकांज देशों को विकास और लोखित पर धन खर्च ना करके शस्त्रों और सेनाओं पर खर्च करने पर मजबूर किया कुछ देशों ने जो शस्त्रों के वैपार और शस्त्रुद्योग पर निर्भर थे जिन्यों ने तो मुनाफ़ा कमाया मगर अधिकांज देश आर्थिक रूप से कमजोर हुए इनमें स्वेम सोवेट संग संबलित था सोवेट संग की कमजोरी का फायदा उठाते हुए कई पूर्वी यूरोपिय देश जो सोवेट संग के नियंत्रण के कारण छटपटार है थे तेजी से स्वतंत्र हुए सबसे महत्रपूर्ण घटनाकरम में जर्मनी के दोभाग का विले हुआ और उसके राजधानी बरलीन को बाटने वाली दिवार को नाटकिये तरीके से आम लोगों की हुजुम ने ध्वस्त कर दिया सोवेट संग इन सब के प्रभाव से उभर नहीं पाया और 1992 में अप्रत्याशित तरीके से खुद ढह गया अब साम्मिवादी सोवेट संगठन की जगा अनेक छोटे गणतंत्र इस्थापित हुए जिन्होंने पूंजीवाद और चुनावी लोगतंत्र को अपनाया इसके साथ ही आधुनिक विश्व में समानता और समाजवाद लाने का एक महान प्रयास विफल हुआ शीत युद्ध के एक और प्रभाव को आज मिश्व जेल रहा है जब सोवेट संग ने अरब देशों पर अपना प्रभाव डाला और अमेरिका व इसरायल के विरुद्ध उनको तयार किया तो अमेरिका ने उन देशों में यह भावना फैलाई कि सामेवादी सोवेट संग से इसलाम धर्म को खत्रा है इसी तरह जब सोवेट संग ने अफगानिस्तान पर आक्रमण करके उस पर नियंत्रन जमाया तो अमेरिका ने इसलामी धार्मिक सम्मूव को उकसा कर उने सोवेट संग से लड़ने के लिए घातक शस्त्र दिये इसी तरह प्राया विश्व के अन्य भागों में भी छापा मार युद्ध करने के लिए सोवेट संग और अमेरिका ने गुटों को तयार किया वर्तमान युक की आतंकवाद समस्या का आरंब शीत युद्ध से ही होता है